Hey guys, this is Charu. Welcome back to my channel Biocolors with Charu. As I told you, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ life cycle of Fasciola hepatica. जो हमने कल fasciola hepatica का इंट्रोडक्शन देखा था, आज उसकी कंप्लीट लाइफ साइकिल मैं लेकर आई हूँ कि कैसे वो अपनी दो होस्ट को यूज़ करके अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करता है। एंड बच्चे, इसके नेक्स्ट वीडियो जो आने वाली है वो आएगी हमारी, एक तो हमारी जो लॉन्ग वीडियो है वो मैं संडे को लेकर आ रही हूँ कंप्लीट एनिमल kingdom की, और जो नेक्स्ट वीडियो मैं लेकर आऊँगी वो मैं लेकर आऊँगी कि एफिशिएंटली एनसीईआरटी को कैसे रीड करें, क्योंकि आप सब लोग जानते हैं कि नीट के एग्जाम के लिए the most important, the most conscious part is NCERT, है ना। एनसीईआरटी को रीड करना ही सबसे इम्पॉर्टेंट है। तो एनसीईआरटी को इस तरह से कैसे रीड करें कि वो आप लोगों को याद भी रहे, आप लोगों को उसे बार-बार खोल के ना पढ़ना पड़े, एनसीईआरटी नोट्स कैसे बनाएं, तो ये मैं सफिशिएंटली आप लोगों के लेकर, लिए लेकर आऊँगी नेक्स्ट वीडियो में। तो चलते हैं आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज हमारी वीडियो है life cycle of Fasciola hepatica. पहले कल मैंने इसका इंट्रोडक्शन दे दिया था आपको, लेकिन एक बार मैं फिर से इसके बारे में कुछ कॉमन बातें इंट्रोड्यूस कर देती हूँ। जैसे कि इसका कॉमन नेम क्या होता है, liver फ्लूक, है ना। liver फ्लूक इसका कॉमन नेम किस लिए है, क्योंकि ये मेनली किसको इन्फेक्ट करता है, लीवर को इन्फेक्ट करता है, that's why it is known as liver fluke. दूसरा, ये ट्रिमाटोडा क्लास से बिलोंग करता है। थर्ड वन इज, ये जो डिजीज कॉज करता है उसका नाम है फैसियोलियासिस, है ना, और इसे कॉमनली लिवर रोट भी बोलते हैं, और कभी-कभी बेटा ये लिवर सिरोसिस भी कर देता है, यानी कि लिवर के टिश्यूज को डेड कर देता है बिल्कुल, जिसे हम बोलते हैं लिवर सिरोसिस। तो ये कौन सी डिजीज करता है, फैसियोलियासिस, लिवर रोट और लिवर सिरोसिस, है ना। इसका जो प्राइमरी होस्ट है, अब जैसे कि मैंने आपको बताया था, पहले इसके नेचर की बात कर लेते हैं। ये जो है नेचर में ये कॉस्मोपॉलिटन है, मतलब हर जगह मिल जाता है ना। बहुत बार ऐसा भी देखा गया है कि एक, एक शीप के अंदर बहुत सारे नंबर में भी लिवर फ्लूक्स प्रेजेंट हैं, है ना। और इसके अलावा बेटा ये डायजेनेटिक है, जो मैंने आपको कल बताया था। डायजेनेटिक मतलब क्या है, दो होस्ट को यूज करके, मायका और ससुराल को यूज करके ये अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करता है, है ना। अब प्राइमरी होस्ट की बात करते हैं कि इसका पहला होस्ट कौन है, है ना। पहला होस्ट मायका, इसका पहला होस्ट होता है बेटा शीप भी हो सकती है वो, कैटल्स भी हो सकती है और मैन भी हो सकते हैं, यानी कि ह्यूमन, शीप और कैटल्स में से कोई भी हो सकता है। और जिसका सेकेंडरी, सेकेंडरी होस्ट को हम यहाँ पे इंटरमीडिएट होस्ट भी कहते हैं, क्योंकि बीच में से वो जब एंटर करता है तो वो इसका सेकेंडरी होस्ट है। और इसका सेकेंडरी होस्ट होता है बेटा स्नेल। स्नेल की कुछ स्पीशीज जो होती हैं वो इसके सेकेंडरी होस्ट की तरह काम करती है। अब देखते हैं इसकी लाइफ साइकिल कि किस तरह से ये अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करता है। तो देखिए बेटा, सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले ये हमारी बॉडी में एंटर कैसे करता है वहां देखिए। तो वाटर प्लांट्स जो होते हैं बेटा, वाटर प्लांट्स पानी में मिलने वाले सबमर्ज्ड प्लांट्स होते हैं, फ्लोटिंग प्लांट्स होते हैं, है ना, या नॉर्मल थोड़े थोड़े शैलो वाटर में मिल जाते हैं जो। तो वाटर प्लांट्स के अंदर इसका मेटासर्केरिया स्टेज में एंसेस्टर्ड फॉर्म में ये प्रेजेंट होता है। स्टेज कौन सी है, मेटासर्केरिया। और एंसिस्टेड का मतलब क्या है बेटा कि इसने अपने आप को सिस्ट से कवर किया हुआ है। सिस्ट आप लोगों ने पहले भी बहुत बार टर्म सुनी होगी। सिस्ट किस लिए होती है कि वो बॉडी की अनफेवरेबल कंडीशन में प्रोटेक्शन कर सके, है ना। तो ये एंसिस्टेड मेटासर्केरिया स्टेज में यहाँ पर है, सिस्ट से खुद को प्रोटेक्ट कर रहा है। अब ये क्या करेगा, मैन में कैसे एंटर करेगा यहाँ पे, सबसे पहले ये मैन के माउथ के थ्रू, है ना, माउथ के थ्रू ये सबसे पहले जी आई ट्रैक्ट में एंटर करेगा। जी आई ट्रैक्ट मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जो है वहां पे एंटर करेगा। माउथ के थ्रू ये जाएगा इसोफेगस में, स्टमक में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में, इस तरह से जाता है। अब स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूडेनम के थ्रू, है ना, स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूडेनम से निकल के ये एंटर कर जाता है लिवर में और गॉल ब्लैडर में, क्योंकि आप लोगों को पता है कि लिवर और गॉल ब्लैडर की जो डक्ट है वो कॉमनली भी जुड़ी हुई होती है, तो उस डक्ट में भी ये रहता है और लिवर को भी इन्फेक्ट करता है और गॉल ब्लैडर को भी इन्फेक्ट करता है। तो लिवर और गॉल ब्लैडर में एंटर कर जाएगा और स्टिल ये किस स्टेज में है, मेटासर्केरिया स्टेज में है। अब लिवर में एंटर करने के बाद ये क्या करता है बच्चे, ये ना खुद को मैच्योर करता है वहां जाके। लिवर में एंटर करने के बाद खुद को मैच्योर करेगा और अडल्ट fasciola में कन्वर्ट कर लेगा। अडल्ट fasciola मतलब कि जो पूरा बड़ा fasciola होता है, fasciola hepatica, उसमें खुद को कन्वर्ट कर लेता है। और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने कल आपको स्ट्रक्चर एक्सप्लेन किया था कि अडल्ट जो fasciola होता है उसका एक कॉनिकल हेड होता है, दो उसमें सकर्स प्रेजेंट होते हैं, कॉरल सकर और एक जो एसिटाबुलम मैंने आपको बताया था। तो ये ऐसा कुछ दिखता है अडल्ट fasciola। यहाँ नीचे स्क्रीन पे मैंने एक पिक्चर भी दिखाई है, वो रियल fasciola hepatica है, जो मैं पिक्चर अभी शो हो रही है आपको स्क्रीन में, वो रियल fasciola hepatica है बेटा, है ना। तो ये अडल्ट fasciola में कन्वर्ट हो जाता है। अडल्ट fasciola जो होता है ना, उसका साइज लगभग वो 30 मिलीमीटर लॉन्ग होता है, कभी-कभी वो 70 मिलीमीटर लॉन्ग तक भी हो सकता है। और उसकी विड्थ जो होती है वो होती है 13 मिलीमीटर तक, है ना, 13 टू 15 मिलीमीटर उसकी विड्थ होती है। और ये दिखने में कैसा दिखता है, लीफ लाइक, यानी कि बिल्कुल फ्लैट है, प्लेटीहेलमिन्थीस का मेंबर है, है ना, फ्लैट लाइक दिखेगा, बिल्कुल लीफ की तरह दिखता है। अभी तक हमने क्या देखा कि लिवर में इन्फेक्शन के बाद वो खुद को अडल्ट fasciola में कन्वर्ट कर लेता है। अडल्ट fasciola में कन्वर्ट करने के बाद वो बनाता है बेटा एनसिस्टेड मिरेसीडियम, यानी कि जो अडल्ट fasciola है, यहाँ से बहुत सारे आप लोगों को पता है या नहीं पता, मैं बताती हूँ एक बार। एक fasciola एक बार में, मतलब एक बार की अपनी लाइफ साइकिल में लगभग 25,000 एग्स भी रिलीज कर सकता है, है ना। तो उसके बाद ये कन्वर्ट होगा किसमें, एनसिस्टेड मिरेसीडियम, जो इसका फर्स्ट लार्वा बनेगा, वहां से ये मिरेसीडियम में कन्वर्ट हो रहा है। और यहाँ इसने अपनी सेक्सुअल लाइफ कंप्लीट कर ली है, जो मैन में या फिर शीप में या फिर कैटल्स में जो थी वो ये यहाँ इसकी सेक्सुअल लाइफ कंप्लीट हो गई। अब ये जो एनसिस्टेड मिरेसीडियम है, एनसिस्टेड का मतलब मैं आपको बता चुकी हूँ ये सीलिएटेड होता है ना, सीलिया प्रेजेंट होते हैं इसमें मूवमेंट के लिए। और ये बेटा क्या होता है, मैन के या कैटल्स के या फिर शीप के फीसेस के थ्रू ये बाहर निकल जाता है उनकी बॉडी से। अब बाहर निकल गया, अब उसके बाद क्या होगा, बाहर निकलने के बाद ये फीड नहीं करता है ना। ये क्या करता है, अपने सेकेंडरी होस्ट यानी कि इंटरमीडिएट होस्ट को ढूंढता है, जो कि कौन है हमारे यहाँ पे, स्नेल। जब उसको उसका इंटरमीडिएट होस्ट मिल जाता है स्नेल, तो ये स्नेल के डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में एंटर करता है और डाइजेस्टिव ग्लैंड्स में एंटर करने के बाद अपनी ए सेक्सुअल लाइफ कंप्लीट करता है। मैन में या शीप में या कैटल्स में वो अपनी सेक्सुअल लाइफ तो कंप्लीट कर चुका, अभी मैं आप लोगों ने देखा है ना। उसके बाद ये स्नेल में अपनी ए सेक्सुअल लाइफ को कंप्लीट करता है। स्नेल में जाके ये बेटा क्या करता है, यहाँ से जो एंसिस्टेड मिरेसीडियम लार्वा था अब वो कन्वर्ट हो जाता है स्पोरोसिस्ट में। स्पोरोसिस्ट में जब ये कन्वर्ट होता है तो ये अपने सीलिया को लूज कर देता है, है ना, सीलिया नहीं है अब इसके पास। फिर एक स्पोरोसिस्ट में ग्रो होते हैं बेटा रेडिया लार्वा। स्पोरोसिस्ट से जो नेक्स्ट स्टेज आएगी वो होगी रेडिया लार्वा, और एक स्पोरोसिस्ट से चार से पाँच रेडिया लार्वा यहाँ पर निकलते हैं और रेडिया लार्वा के बाद ये फाइनली कन्वर्ट होगा एक टेल वाले सर्केरिया लार्वा में, ठीक है, कुछ टेल जैसा स्ट्रक्चर इस पे प्रेजेंट होगा और ये फाइनली इसका जो लास्ट लार्वल स्टेज है वो सर्केरिया लार्वा में कन्वर्ट हो जाएगा। सर्केरिया लार्वा क्या करता है, अपने ऊपर सिस्ट बनाता है। सर्केरिया लार्वा पहले निकल गया स्नेल की बॉडी से, यहाँ तक कि स्नेल की बॉडी की साइकिल कंप्लीट हो गई सर्केरिया लार्वा तक। अब सर्केरिया लार्वा, अ, बॉडी से, स्नेल की बॉडी से बाहर निकल जाता है और अपने ऊपर सिस्ट की फॉर्मेशन करता है, स्विम करता है और वाटर प्लांट्स में फिर से एंटर कर जाता है, ठीक है। और ये जो पूरा स्टेज था इसके लिए, अ, स्नेल की बॉडी से निकलने के लिए इसको लगभग nine to twenty six degree Celsius के बीच का टेम्परेचर वेरिएशन चाहिए होता है, है ना। और यहाँ से निकलने के बाद फिर से वाटर प्लांट्स में एंट्री कर गया। वाटर प्लांट्स में एंट्री कर गया तो आप लोग देख रहे हैं फिर से वही साइकिल रिपीट हो जाएगी। एक बार मैं फिर से आपको बता रही हूँ, वाटर प्लांट्स में इसका एंसेस्टर्ड मेटासर्केरिया प्रेजेंट था जिसने लिवर में एंटर किया, वहाँ पे ये अडल्ट फैसियोला बना, अडल्ट फैसियोला बना के उसने फाइनली बनाया मिरेसीडियम लार्वा, जो कि, अ, सेक्सुअल लाइफ यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है और फीसिस के थ्रू रिलीज हो जाता है। मिरेसीडियम अपने अगले होस्ट को यानी कि स्नेल को ढूंढता है अपनी ए सेक्सुअल लाइफ कंप्लीट करने के लिए, उसके डाइजेस्टिव ग्लैंड में चला जाता है, फिर स्पोरोसिस्ट में कन्वर्ट होता है रेडिया में, देन सर्केरिया में। सर्केरिया लार्वा स्विम करके फिर से वाटर प्लांट्स में चला जाता है और इसी तरह से ये साइकिल रिपीट होती रहती है। तो ऐसे ये डाइजेनेटिकली यानी कि दो होस्ट में रहकर अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करता है। तो this was about the life cycle of Fasciola.
कभी कभी बेटा इसमें से नीट में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि कौन सी लार्वल स्टेज में ये शीप में एंटर किया था, ये मैन में एंटर किया था, है ना, या किस लार्वल स्टेज में इसने लिवर को इन्फेक्ट किया, या किस लार्वल स्टेज में इसने वाटर प्लांट्स में एंट्री ली, या अपने सेकेंडरी होस्ट में एंट्री ली। कभी कभी डायरेक्टली होस्ट का भी नाम पूछ लेते हैं कि सेकेंडरी होस्ट कौन है, प्राइमरी होस्ट कौन है। ये भी पूछ लेते हैं कि इस लार्वा में या इस पूरी साइकिल में इसकी कौन कौन सी स्टेज एंसिस्टेड होती है, यानी कि किस किस स्टेज में सिस्ट प्रेजेंट होती है। कभी ये भी पूछ लिया जाता है किस स्टेज में सीलिया प्रेजेंट होते हैं, किस स्टेज में यहाँ पे टेल जैसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, कहाँ पे किस ऑर्गन में ये अडल्ट fasciola में कन्वर्ट होता है। तो बेटा इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो नीट में पूछे जाते हैं इससे रिलेटेड। तो ये थी life cycle of fasciola.